खबर जैपूर से है जहां रमेश मोटवानी को सिंधी पंचायतों इवं संस्थाओं का भरपूर समर्थन मिल रहा है जैपूर चेटी चंड सिंधी मेला समीती महानगर जैपूर के चुनाओं 2024 के अध्यक्षपत हितू चुनाओं 11 फरवरी को संपन होंगे इस चुनाओं में रमेश मोटवानी ने अपनी दावेदारी पूरे दमखम के साथ पेश करी है आपको बता दें कि रमेश मोटवानी सिंधी समाज से कई वर्षों से लगातार अपने समाज को समर्पित कर अपने समाज को समर्पित हैं साथी सर्व सिंधी समाज महासवाज जिला ध्यक्ष भी हैं और व्यापार संग मालवी नगर सेक्टर एक के अध्यक्ष हैं इसके अलावा आपको बता दें कि रमेश मोटवानी पिछले कई वर्षों से चेटी चंड सिंधी मेला समिती महानगर जैपूर से निरंतर अपनी सेवाई दे रहे हैं रमेश जी ने अपनी हर जमेदारी बखूबी निभाई है जिसकी सिंधी समाज खुले कंट से अकसर प्रशंसा करता है रमेश मोटवानी ने समाज हे तु अनिको ऐसे कार किये हैं जो कि एतिहासिक हैं और चेटी चंड सिंधी मेला समिती महानगर जैपूर का उन्हें काफी पुराना अनुभावी रहा है ऐसे में देखा जाए तो सभी प्रत्याच्चियों के उपर रमेश मोटवानी सबसे भारी पढ़ रहे हैं रमेश मोटवानी ने अपनी बात रखते हुए कहा है कि अगर समाज मुझे अध्यक्षपद हे तु अपना बहुमुल्य वोट देता है तो मैं तनमन धन से भगवान श्री जुलेलाल साइच सेवा करूँगा साथ ही 2024 का मेला इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा मैं विश्वास दिलाता हूँ कि हर पन्चायत को अपने साथ लेकर चलूँगा मैं चेटी चंड की कारेकारणी में प्रतेक सिंधी पन्चायत में से एक एक आदमी को सम्मिलित जरूर करूँगा प्रत्याशी रमेश मोटवानी को सभी पन्चायत मालवी नगर प्रताप नगर मॉडल टाउन दुर्गपूर सिंधी कॉलोनी सर्वसिंधी समाज महसबाद जैपूर संचालक अंबे परमार्थ सेवसमिती जैपूर सहित सभी मुख्या ने अपना मत देकर विजय बनाने का अशिर्वादिया हाँ माहवाद्देव राषनानी प्रताप नगर सेक्टर चल्याशी गवांग शोग्याशी जी अशोग नंदी लग शुकनानी जी ये सब्धाए मिली करें असा प्रताप नगर जी तरफां लामेश मोटवानी जी खें उम्मीद्वार घोशित पधिया थ जिताना थी आधान वहीं कूरा करना इनने सहमती दिनी आयने लाए लाव सभाले मेडा ही पाप हम इस अधान पर ने सांगे ळिंड मोत वाणि एक है मैं इनन सांगे विश्ताब ने लिए पराथाम ने आप मुखी आयने जैपूर से गौरव अहुजा की रिपोर्ट टीवी वन इंडिया न्यूज